तो आज से हम नया टॉपिक शुरू करेंगे तैट इस बैक ट्रैकिंग तो आपको वैसे काफी सुनने में आगात की डिफिकल्ट है और प्रॉब्लम सॉल्व करने में काफी दिक्कत होती है तो आज हम समझेंगे बैक ट्रैकिंग बेसिकली होता किया और फिर नेक्स विले ट् तो आप अगर वहले भी करोगे तो आपके बैक ट्रैकिंग के लिए प्रेक्विस्ट क्या है रिकर्जन आपको रिकर्जन बहुत अच्छे से आता होगा तो बैक ट्रैकिंग के प्रॉब्लम कुछ नहीं है बस एक अडिशनल लाइन है आपको एड करनी है उसके लाब है कु तो हमें कोई भी प्रॉब्लम दी हुई है तो फिर बैक ट्रैकिंग क्या करता है उसे सॉल्व करने की बहुत सारी अप्रोच लगाता है जैसे कि इसे एक वे से सॉल्व करके देखेगा अगर उससे नहीं होगा तो यह वापस पीछा हैगा और फिर दूसरे रास्ते पे जाक वापस आते थि दूसेर ACLU देखे चलते था फिर ऐसे टाइंगे ऐसे चर्देच करते था कि हमें रास्ता मिला है नहीं अगर हम एंड परपोच गया कोई चरसे पर पिर नहीं चलते हैख और रिकजन एक आगे चलने वाला प्रोसेस है वह वापस पीछे आते वह अंसर चेंड नहीं करता था जैसे पीछे आते थे तो हम यह निशान मटा देते थे कि हम यहाँ पर गए थे फिर दूसरे रास्ते पर जागे देखते थे तो recursion में भी हम सारी similarity देखते हैं दोनों में similarities के हैं तो दोनों में similarity के हैं दोनों में सारे possible combinations हम चेक करते हैं कि अगर हम कोई भी possible solution चेक कर रहे होते हैं तो सारे के सारी जगे जाके देखेंगे कि जैसे बहुत बड़ी grid है उसके अंदर हम हर एक point पे जाकर देखेंगे से solve करते हैं अभी थोड़ा सा basic देख लेते हैं backtracking का मतलब और अच्छा समझाएगा तो हमें एक problem दिया है जिसका नाम है end queen problem यह काफी ज्यादा famous problem है backtracking में backtracking के बारे मैं सोच्छा है जो सबसे पहले यह problem दिमाग में आती है ठेक है तो इसमें क्या दिया हुए हमें 4 queens जैसे chess board में होता था queens हो दिरी उसमें हम तो उसमें constraints है हमारे दो queen same row में नहीं होनी चाहिए same column में नहीं होनी चाहिए और diagonal में नहीं होनी चाहिए तो जैसे for example अगर आपने queen यहां पर place करिए तो जहां-जहां पर मैंने cross लगाया यह same row, same column और यह diagonals में यहां पर queen नहीं हम और queen नहीं रख सकते तो हमें problem solve गड़नी है तो इसे अब कैसे solve करें एक possible answer क्या है using backtracking तो backtracking से क्या करेंगे पहली queen हम यहां पर place करके देखेंगे ठीक है हमने यहां पर place कर दी ना फिर अब इस row में तो हम कर नहीं सकते तो हमें second queen के लिए क्लिए next row पर जाके तो इस पूरी रो में तो हम पॉसिबली हां पर रखी नहीं सकते तो हम वापस इसे answer भेजेंगे कि नहीं यह गलत अंसर है गलत जगे queen place करी है तो आप queen की जगे हटाओ तो अब यह उठा के यहां पर रख के देख लेगा क्योंकि इसने यहां यहां तो चेक कर लिया हां नह रहा अब यहां पर place कर देखेंगे अब फिरसे fig नहीं हम इन रख सकते हैं नहीं इस की वजा सकते हैं क्योंकि यह वाला इन दो वे र Kellya नहीं पर प्लेस कर सकते हैं हमारी queen पर place हो गई टेक है अब यह अगली वाली रो पे कॉल कराएगा अब कहेगा कि हमने यहां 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 पे कुईन प्लेस कर दी है अब के इस वाली रो में कुईन खहीं पे प्लेस कर सकते हम चेक करते हैं यहां पर नहीं कर सकते हैं यहां पर नहीं कर सकते हैं यहां पर इसकी वरे से फिर नेक्स वाली row पे call करेगा कि अब बाकी row के लिए answer लागे तो जैसे recursion में करते थे सारी possibilities चेक कर लेते ऐसे इसमें हमने क्या किया है queen को हर जगे रखके सारी possibilities चेक कर ली इस वाली row में queen गहीं पे भी रख सकते हैं यहां रख के answer देखा फिर यहां रख के इर जिससे भी answer आएगा हमारा answer उससे आजएगा ढीए ऐसे अब backs cracking कैं हुरो कि 3 एसमें कि हम प्लेस करके देख रहे है जैसे हम इन इधर देखा था ना रखा ही नहीं गया तो अब na call करा रहे हैं कि नई भई ऐसे रखा नहीं जा रहा है इस queen की place change करो पिछले वाली queen की place change करो तो अगर यह queen last में place रहे तो इससे आगे तो place हो नहीं सकती तो यह वापस और पीछे backtrack करेगा answer कि भई यह गलत तुमने रखी है queen queen की जगे change करो तो ऐसे ऐसे करके हमारा एक possible solution आएगा जहां पर हमारी सारी queen सही से place करी होगी तो हम आगे वाली वीडियो में यही end queen problem देखेंगे और फिर उसमें उसका code भी अच्छे से देखेंगे और उसका solution यह four queen problem का solution क्या आ सकता है वो check करेंगे अच्छे से dry run करके देखेंगे तो यह आगे वाली वीडियो में आगा तो आपको अब समझा आगे होगा backtracking क्या होता है backtracking basically क्या होता है सारी possibilities हम check कर रहे है आगे जाते हुए और अगर answer नहीं आ रहे है तो backtrack करके उसको फिर से check कर रहे है कि दूसरी possibilities answer आ रहे है कि दूसरी आगे तो place हो नहीं सकती क्योंकि यह तो end of column है last column है इससे आगे हम इसे place कर नहीं सकते तो यह वाला column भी और पीछे call कर आदेगा कि नहीं भई यह ऐसे place नहीं कर पाएंगे इस queen की जगे ठीक करो तो यह और आगे हो जाएगा यह फिर और आगे भेजेगी हम अगर यहाँ पर भी अंसर नहीं आया तो यह वापत अंसर देगा false कि वह यह अंसर आई नहीं सकता ठीक है वैसे इस वाले four queen problem में अंसर आता है हम आगे वाली वीडियो में देखें तो फिर आपको backtracking समझा गया होगा अगर आपको कोई भी problem है तो फिर आप comment section में लिख सकते हैं तो thank you for watching see you in the next lecture